आप लोग बुताओ कैसे हो अच्छा सबके तबियत ठीक है ना ओके वेरी गुड फ्लावर्स मैं कौन हो अंत्रा मैम ओके सो माई जैफ फ्लावर्स बता सकते हो कि आज हम क्या करने वाले है आज हम एक एक्टिविटी करेंगे माई प्रैक्टिस बुक से हाँ ओके इसके लिए तो हमें माई प्रैक्टिस बुक चाहिए है ना ये देखो माई प्रैक्टिस बुक ये बुक जल्दी से ले आओ और साथ में एक पेंसिल और एक इरिज़र भी ले आना ओके ले आए हो अभी गूगल क्लास्ट्रूम में जो पेश नमद दिया हुआ है मम्मी या फिर पापा को बोलो आपको वही वाला पेश खोल कर दे ओके चलो अभी बता सकते हो कि आज हम क्या एक्टिविटी करेंगे ओके मैं बताओ ओके सो बोलो फ्लावर्स ये क्या है ओ है ना ओ के बाद आ वेरी गूट फिर क्या छोटी ये और ये क्या है बड़ी ये वेरी गूट फिर बड़ी के बाद हाँ छोटी ये और ये क्या है बड़ी ये वेरी गूट सो आज हम ये सभी अक्षर को लिखना प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, सो सब लोग जल्दी से तयार हो जाओ, अक्टिविटी कहने के लिए, ओके, तो चलो flowers, अक्टिविटी स्टार्ट करते हैं, ओके, चलो सो flowers, यहाँ पर हम सभी अक्षरों को लिखेंगे, ठीक है, चलो बताओ ये क्या है, ओ है ना, फिर आ, छोटी इ, बरी इ, छोटी उ, बरी उ, ओके, सो ये सभी अक्षर को चलो finger से trace कर ले, कैसे, ओ कैसे trace करते हैं, एक आधा गोल निकालके, और एक आधा गोल निकालेंगे, है फिर क्या, फिर ऐसे करके, एक खरी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे, सो ओ, फिर आ को trace करे चलो, एक आधा गोल निकालेंगे, और एक आधा गोल, है ना, सेम तरीके से, फिर ऐसे करके, दो खरी रेखाय निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे, है ना, फिर छोटी इ, को trace कर चलो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोर कर एक आधा गोल निकालेंगे फिर और एक आधा गोल निकालके ऐसे करेंगे है ना फिर मात्रा दे देंगे छोटी ए फिर बड़ी ए को भी सेम तरीके से चलो ट्रेस कर ले फिंगर से आप तो जानते ही हो ट्रेस कर लो फिर मात्र देंगे चोटी बड़ी ओ सेम तरीके से ट्रेस करो फिर बीच में से ऐसे करेंगे है ना ओके चलो सो फ्लावर्स यहाँ पर हम यह सभी अक्षरों को लिखेंगे ठीक है चलो पेंसिल ले लो देखो मैंने पेंसिल ले लिए है फिर कैसे हाँ एक आधा गोल निकालके और एक आधा गोल निकालेंगे आप लोग तो लिख सकते हो जल्दी से लिखो मेरे साथ यह क्या है ओ है फिर से लिखेंगे सेम तरीके से एक आधा गोल निकालके क्या और एक आधा गुल निकालेंगे फिर ऐसे करके एक खरी रेखा है ना फिर मात्रा दे देंगे तो यह हमने क्या लिखे ओ है ना चलो फिर आ लिखते है चलो यहाँ पर सेम तरीके से ठीक है देखो एक आधा गुल निकालके और एक आधा गुल निकालेंगे फिर ऐसे करके दो खरी रेखा है ना Very good फिर देखो माच्चा दे देंगे So यह क्या है? A है ना? Okay, so यहाँ पर भी लिख लेते हैं चलो आप भी मेरे साथ लिखो Very good, बहुत अच्छे है चलो फिर दो खरी रेखा निकालेंगे है ना? फिर माच्चा दे देंगे So यह क्या है? A है ना? चलो अभी हम छोटी E लिखेंगे ठीक है? चलो कैसे? मेरे साथ बोलो और लिखो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोर कर एक आधा गोल निकाल लेंगे फिर ओपोजिट डायरेक्शन में और एक आधा गोल फिर ऐसे करके माच्चा दे देंगे है ना? यह क्या है? चोटी E चलो लिख लो यहाँ पर भी चलो एक छोटी सी खरी रेखा फिर उसे जोर कर एक आधा गोल आपोजिट डायरेक्शन में और एक आधा गोल निकालके ऐसे करके माच्चा दे देंगे है ना? यह हमने क्या लिखे? छोटी E चलो अभी हम बड़ी E को लिख लेते है सेम तरीके से है ना? फ्लावर्स जैसे छोटी E हम लिखते है वैसे ही बड़ी E को भी हमें लिखना है है ना? देखो माच्चा दे देंगे फिर क्या? ऐसे करेंगे है ना? चलो लिख लो देखो मैंने तो लिख लिए है अभी यह भी लिख लेते है चलो ऐसे करके हाँ और एक आधा गोल फिर ऐसे करगे है ना? फिर माच्चा दे देंगे और ऐसे करेंगे तो देखो बड़ी इतो हमने लिख लिख लिए है ना चलो अभी छोटी उ को लिखेंगे चलो कैसे हाँ very good एक आधा गुल निकालेंगे फिर और एक आधा गुल निकालेंगे है ना फिर मात्रा दे देंगे तो यह क्या है छोटी उ चलो सेम तरीके से और एक छोटी उ लिख लिख लिएते है मात्रा दे देंगे very good तो हमने छोटी उ लिखे है ना ओके तो यह क्या है बड़ी उ चलो फ्लोर्स इसको भी लिख लिख लेते है सेम तरीके से एक आधा गुल निकालेंगे और एक आधा गुल निकालेंगे फिर बीच में से ऐसे और एक आधा गुल है ना फिर मात्रा दे देंगे बड़ी उ ऐसे लिखते है ना चलो फिर से लिख लेते है एक आधा गुल निकालके उसे जोड़कर और एक आधा गुल निकालेंगे फिर बीच में से और एक आधा गोल ऐसे फिर मात्रा दे देंगे सो हमने बरी उपो लिखे है ना अभी flowers आपको सबी अक्षरों को सेम तरीके से यहाँ पर भी लिखना है ओके चलो जल्दी से आप लिख कर कंप्लीट कर लो ओके चलो So my dear flowers आज हमने क्या किये हाँ और से येस बरी उपो तक आज हमने लिखना प्रैक्टिस किये है है ना ओके So आप तो आप लोगों को घर में भी प्रैक्टिस करना है है ना नहीं तो कैसे याद रहेगा है ना ओके चलो So my dear parents I would like to request you to submit this page on the google classroom So my dear flowers आज के लिए बस इतना ही ओके चलो Take care of yourself Love you all flowers Bye